नमस्कार, INBCN news के दिन विशेष कार्यक्रम में मैं दिशा आप सभी का स्वागत करती हूँ। भारत की प्रसिद्ध पार्श्व गायिका में से एक गीता दत्त का आज ही के दिन 23 नवंबर 1930 में जन्म हुआ था। गीता दत्त अपने गीतों से करोड़ों श्रोताओं का महादेश किया है। गीता दत्त देश के प्रसिद्ध फिल्म निर्माता और निर्देशक गुरु दत्त की पत्नी थी। वह स्वर्णिम युग की महान गायिका थी।
गीता दत्त एक ऐसा नाम जो हमेशा अतीत से मधुर प्रस्तुतियां लाता है और पुराने अच्छे समय के उदासीन जादू को छोड़ता है। 1930 में गहरी कान और मधुर आवाज़ के साथ जन्मे अपने माता पिता को अपनी प्रतिभा और गायन के लिए प्यार को पहचानने में देर नहीं लगी और इस तरह संगीत गुरु श्री हरेंद्रनाथ नंदी के तहत उनके पेशेवर प्रशिक्षण की व्यवस्था की गई। यह 1942 में था कि उनके परिवार को मुंबई में स्थानांतरित करना पड़ा और 4 साल के समय में उन्होंने हिंदी फिल्म उद्योग को एक मधुर धमाके के साथ हिट किया। एक पौराणिक फिल्म भक्त प्रहलाद के लिए उनके पार्श्व गायन के साथ, जिसका संगीत पंडित हनुमान प्रसाद ने दिया था। फिल्म दो भाई के लिए म्यूजिक एल्बम में उन्हें सचिन देव बर्मन के अलावा और कोई नहीं दिया गया। तब से यह इक्का गायिका के लिए वापस नहीं दिख रहा था, क्योंकि उसने कई प्रसिद्ध संगीत निर्देशकों के लिए हिट के बाद हिट देना जारी रखा और खुद लता मंगेशकर द्वारा भयभीत और श्रद्धेय एकमात्र गायिका बन गई। यह 1953 में था कि उन्होंने निर्देशक अभिनेता गुरुदत्त से शादी की, लेकिन कुछ ही वर्षों में उनकी शादी और करियर में गिरावट आने लगी और 1964 में उनके पति के निधन के बाद हालत और बिगड़ गई, क्योंकि उन्होंने शराब पीकर आत्महत्या कर ली और आखिरकार उनकी मृत्यु हो गई। उनके द्वारा गाए गए कई गीत आज तक क्लासिक्स बने हुए हैं और गीता दत्त को आज भी याद किया जाता है, क्योंकि वे हिंदी फिल्म इंडस्ट्री की एक बेहतरीन गायिका रही है।
देश के मशहूर वैज्ञानिक सर जगदीश चंद्र बोस की आज पुण्यतिथि है। साल 1937 में 23 नवंबर को उनका निधन हो गया था। भारतीय वैज्ञानिक प्रोफेसर जगदीश चंद्र बोस बहुमुखी प्रतिभा के धनी थे। उन्हें रेडियो और माइक्रोवेव ऑप्टिक्स के आविष्कार के जनक के तौर पर जाना जाता है। उन्होंने ही साबित कर दिखाया था कि पेड़ पौधों में भी जीवन होता है।
जेसी बोस का जन्म 30 नवंबर 1858 को हुआ था। उन्होंने अपनी प्रारंभिक शिक्षा गांव के एक स्कूल से शुरू की थी, जिसे उनके पिता ने स्थापित किया था। ऐसा बताया जाता है कि उनके पिता बड़ी आसानी से अपने पुत्र को स्थानीय अंग्रेजी स्कूल में भेज सकते थे, लेकिन वह चाहते थे कि उनका बेटा मातृभाषा सीखे और अंग्रेजी भाषा सीखने से पहले अपनी संस्कृति के बारे में जान ले।
साल 1884 में बोस ने नेचुरल साइंस में दूसरी श्रेणी में कला स्नातक की और लंदन यूनिवर्सिटी से विज्ञान स्नातक की डिग्री भी प्राप्त की। उन्हें क्रेस्कोग्राफ के आविष्कार का श्रेय भी जाता है। इसके जरिए विभिन्न उत्तेजनाओं को मापा जा सकता था। पौधे में जीवन साबित करने का ये प्रयोग लंदन की रॉयल सोसाइटी में हुआ और दुनिया बोस का लोहा मान गई। एक पौधे की जड़ ब्रोमाइड में डाली गई। पौधे की धड़कन स्क्रीन पर एक चिन्ह के रूप में दिख रही थी, जिसे उपकरण के जरिए देखा गया। कुछ देर बाद ही ये अनियमित होने लगी। थोड़े वक्त के बीतते ही पौधे की जान दिखाने वाला चिन्ह कांपने लगा और अचानक रुक गया, जो इस बात का संकेत था कि पौधे की मौत हो चुकी है। उन्हें बंगाली साइंस फिक्शन की पितामह भी कहा जाता है। ऐसा दावा किया जाता है कि उन्होंने ही वायरलेस रेडियो का आविष्कार किया था, लेकिन इसका क्रेडिट मार्कोनी ले उड़े।
एक ऐसी शख्सियत जिसकी लेखनी से डर गया था ब्रिटिश साम्राज्य, जिसने सबसे पहले दिया स्वराज्य शब्द, जिन्हें कहा गया बंगाल का तिलक, जो क्रांतिकारी लेखक था, इतिहासकार था और इस सबसे बढ़कर पत्रकार था। हम बात कर रहे हैं सखाराम गणेश देउस्कर की। आज के दिन 1912 में उनका निधन हुआ था।
सखाराम गणेश देउस्कर एक ऐसी शख्सियत जिनकी जड़ें मराठों से जुड़ी थी, लेकिन जन्म झारखंड में देवघर के पास करो गांव में हुआ, लेकिन ये पले बड़े बंगाली परिवेश में। कुल मिलाकर ये महाराष्ट्र और बंगाल के बीच सेतु थे। बताया जाता है कि इनके पूर्वज महाराष्ट्र के रत्नागिरी जिले में आलबान नामक किले के निकट देउस गांव के निवासी थे। सखाराम को भारतीय जनजागरण का विचारक कहा जाता है। ये बाल गंगाधर तिलक के अनुयायी थे और बंगाल में जागृति लाने के कारण इन्हें बंगाल का तिलक कहा गया। हिंदी का विरोध करने वालों को इनसे सीख लेनी चाहिए। मराठा पृष्ठभूमि और बंगाली परिवेश में पले बड़े होने के बावजूद हिंदी के प्रति इनके मन में अगाध प्रेम था और हिंदी के प्रचार के लिए ये निरंतर लगे रहे। सखाराम गणेश देउस्कर का जन्म प्रथम स्वतंत्रता संग्राम के लगभग एक दशक बाद 17 दिसंबर 1869 को उस समय बिहार, अब झारखंड में देवघर के पास करो गांव में हुआ था। बचपन में ही मां का आंचल छूट गया। पालन पोषण उनकी बुआ ने किया। बुआ मराठी साहित्य की जानकार थी, इसलिए उनका प्रभाव बालक देउस्कर पर काफी रहा। उनकी दिलचस्पी इतिहास और साहित्य में हमेशा रही। 1905 में बंग भंग के विरोध में सखाराम देउस्कर का बड़ा योगदान रहा। साल 1910 में देउस्कर अपने मूल गांव करौ लौट आए और यहीं रहने लगे। गांव लौटने के 2 साल बाद 23 नवंबर 1912 को इस राष्ट्रभक्त लेखक पत्रकार का निधन हो गया।
BCN news के दिन विशेष कार्यक्रम में फिलहाल इतना ही। ऐसी अन्य और खबरों से जुड़े रहने के लिए देखते रहिए BCN news. नमस्कार।